एक अभियान मैं और चला रहा हूँ, बेटी बचाओ अभियान। उसका एक स्वरूप तो लाडली लक्ष्मी है और बाकी है। लेकिन मेरी बहनों, तुम्हें एक काम और दे रहा हूँ आज। अभी मैं समीक्षा की तो मैं हैरत में रह गया। कई बेटियाँ गायब है, बेटियाँ। काम धंधे के लिए गई, ले, ले जाई गई, भजा रही हैं और फिर गायब, पता ही नहीं चला। अभी लगातार मैंने जब समीक्षा की तो पता चला लगभग तीन हज़ार बेटियाँ गायब है। कहाँ गई ये बेटियाँ? किस हालत में है ये बेटियाँ? कहाँ हैं ये बेटियाँ? मैंने पुलिस को टारगेट दिया है, जहाँ भी वो लेके आओ। और एक बात कह रहा हूँ, जो मासूम बेटियों के साथ इस तरह की हरकत करते हैं उनको तो सीधे फांसी के फंदे पर लटकाने का कानून हमने बनाया है, सीधे फांसी के फंदे पर लटकाने का। और जो इस तरह के काम में लगे हैं कि बेटियाँ लेके झाड़ू पोंछा बर्तन दूसरे काम के लिए बाद में गायब कर दी, उनको छोड़ूँगा नहीं। मैंने कहा उनकी संपत्तियाँ तबाह कर दो, मकान है तो तोड़ दो, जहाँ भी मिले पकड़ के उठा के ले आओ। लेकिन एक काम मैं आपको दे रहा हूँ, मैंने अभी अपनी पुलिस प्रशासन को कहा है कि अब कोई बेटी अगर काम धंधे के लिए बाहर जाएगी तो पहले बाकायदा रजिस्ट्रेशन की एक व्यवस्था बनाएँगे। कहाँ जा रही है ये पता पहले रजिस्टर करवाना पड़ेगा। बेटी के पास नंबर रहेंगे, कहीं गई तो फिर तत्काल वो फोन कर सकती है, कोई आफत आई मुसीबत आई तो, और कहाँ गई इस पे नजर रखी जाएगी। ये बेटी बचाना है तो जिन जिलों में, मैं हर एक की बात नहीं करता, मेहनत मजदूरी के नाम पे जहाँ से ले जाते हैं बच्चों को, वहाँ स्व सहायता समूह ध्यान रखें। अभी मंडला मेरी समाधान ऑनलाइन में कल बात हो रही थी, मैंने पुलिस के दो लोगों को सस्पेंड कर दिया। बेटी गायब हुई, ढंग से रिपोर्ट नहीं लिखी, तलाशने का ढूँढने का काम नहीं किया। लेकिन स्व सहायता समूह की अब एक ज़िम्मेदारी ये भी है कि कोई एक तो नशा मुक्ति और दूसरे कोई भी बेटी किसी काम के लिए बाहर ले जाई जाए तो बाकायदा वो रजिस्टर हो जाए, ध्यान में रहे कि कौन सी बेटी कहां गई, ताकि कोई बेटी मुसीबत में पड़े तो हम उसकी मदद करें। बेटियों की शिक्षा भी आपका काम है और कैसे बढ़े। आप अलग अलग तरह के कई काम हाथ में लो, आर्थिक गतिविधियों की कोई दिक्कत नहीं है।